मैच जितने बाद रोहित शर्मा ने कहा झीज जीलेंड को उनके घर में हराणा आसान नहीं था भारतिये क्रिकेट टीम के कारेवाहक कपतान रोहित श्रमा ने न्यूजिलेंड के खिलाव पाँच में वन नडे मैच में 35 रन से मिली जीत के बार टीम की तर्जीफ की है भारत ने अमबाती राय अड़ू, नबबे, विजे शंकर, 45 और हार्दिक पांडिया, 45 रन और दो विकेट के हरफन माउला प्रदर्शन के दम पर रविवार को यहां वेस्ट पैक स्टेडियम में खेले गए सीरीज के पांचवें और आखरी वननाडे मैंच में न्यूजीले कर खेलने की जरूरत है और हमने ऐसा ही किया, चार विकेट गिरने के बाद हमें एक ऐसे बल्ले बाज की जरूरत थी, जो वहां टिक सके, राय डू और शंकर ने ऐसा ही किया, हार्दिक पांडिया और केदार जादव ने भी शांदार प्रदर्शन किया, उन्होंने कहा, हमन बेहतरीन प्रतिभाव का प्रदर्शन किया गेंदब बाजों को महत्वपून समय पर अहम विकेट मिली जब आप मैच जीतना चाहते हैं तो आपको सही संतुलन तलाश ना होता है यहां आकर घर में उन्हें न्यूजीलेंड को हराना आसान नहीं था यह चौत ही बार है जब न्यूजीलेंड को अपने घर में द्विपक्षिय सीरीड घावानी पड़ी है इस हार से निराश न्यूजीलेंड के कपतान केन विलीमसन ने कहा कि नियमित अंतराल पर विकेट घंवाना उनकी टीम कुमन हैगा पड़ गया विलीमसन ने कहा रंगती हम से दूर नहीं था लेकिन फर्क सिर्फ इतना रहा कि हमने घलत समय पर विकेट बनवाएं। उन्होंने रायरडू के साथ मिलकर अच्छा प्रदरशन किया। कीवी कप्तान ने कहा, हम जानते हैं कि भारत किसी भी विकेट पर कितनी अच्छी गेंद बाजी करता है। उन्होंने हमें हमारी ही परिस्थितियों में कुछ सबबक सिखाया है। वे विश्व स्तरिये टीम हैं, इसलिए सीरीज जीतने के हगदार थे। वन अडे सीरीज के बाद अब दोनों टीमें तीन मैचों की टीडट सीरीज खेलेंगी। सीरीज का पहला मेच 6 फरवरी को इसी मैदान पर खेला जाएगा।